कल मैं क्रिस विलियमसन का एक पॉडकास्ट देख रहा था, उसमें उन्होंने बहुत ही कमाल की बात कही कि अगर कोई चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा Valuable है, बहुत वैल्यू होल्ड करती है, तो उसे पाना डेफिनेटली डिफ़िकल्ट होगा। But on the other hand, just because कोई चीज़ डिफ़िकल्ट लग रही है पाने में, तो ज़रूरी नहीं है वो आपके लिए Valuable हो। कितना कमाल का लेसन है। अगर मैं इसको प्यार से कनेक्ट करूँ, रिलेशनशिप से कनेक्ट करूँ, तो हो सकता है कोई ऐसा इंसान हो जो बहुत वर्थ it हो, बहुत ही कमाल का इंसान हो, वो भी आपकी कदर करता हो, आपसे you know किसी हद तक प्यार करता हो, लेकिन इतनी आसानी से मान नहीं रहा है। It is difficult to you know get them into that relationship वाला जोन, बट स्टिल यहाँ पे एफर्ट करना वर्थ it हो सकता है। ऑन the other hand हो सकता है एक ऐसा इंसान हो, जस्ट because उस इंसान को पाना डिफिकल्ट है तो आपने उसकी एक सर्टेन वैल्यू लगा ली है, लेकिन हो सकता है वो एक्चुअली Valuable नहीं है आपके लिए। आपकी लाइफ में उसके आने से एक एडिशन नहीं होगा, इनफैक्ट हो सकता है नुकसान हो। तो ऐसी जगह आपको अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। ये सेम चीज़ जॉब्स पे भी अप्लाई हो सकती है। हो सकता है जस्ट because आपको लग रहा है एक जॉब बहुत ही फैंसी है, उसको पाना मुश्किल है, लेकिन आपको अगर वो काम नहीं करना है तो आपको वहाँ पे अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहिए।